गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज हम आपके साथ पर्वत प्रदेश में पावस का जो काव्यांश तीसरा है वो पढ़ने जा रहे हैं। उड़ गया अचानक उड़ गया अचानक लो भूधर, फड़का अपार पारद के पर। उड़ना, उड़ गया मतलब उड़ जाना, अचानक एकदम से भूधर होता है पहाड़। क्या होता है? पहाड़ पहाड़, ठीक है? और फड़का अपार अपार का अर्थ होता है जिसका पार ना हो, यानी जिसका कोई किनारा ना हो, असीमित जिसे कहते हैं, ठीक है? और पारद के पार का अर्थ है पारे के समान, चमकीले पंखों वाला। मतलब पारा क्या होता है? मरकरी होती है ना चमकीली, वैसा, ठीक है? नेक्स्ट है रव शेष रह गए निर्झर। रव शेष का अर्थ होता है केवल केवल मतलब केवल और केवल क्या रह गई? आवाज़ रह गई, ठीक है? और नेक्स्ट है निर्झर। निर्झर का अर्थ मैं आपको बता चुकी हूँ। निर्झर का अर्थ होता है झरने, ठीक है? टूट पड़ना किसी के ऊपर और अंबर का अर्थ क्या है? <clears throat> आसमान और भू का अर्थ होता है धरती, ठीक है? फिर धस गए धरा में सभ्यशाल। धसना क्या होता है? नीचे जब धस जाती है कोई चीज़, है ना? गड़ जाती है। धरा यानी धरती पे सभ्यशाल। अब सभ्यशाल क्या है? यहाँ पे लिखा है सब है शाल। सब है का अर्थ है <coughs> भय के साथ। किसके साथ? डर के साथ। और शाल जो है, एक ये वृक्ष होता है जो कि पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है, ठीक है? तो शाल वृक्ष जो है, एक प्रजाति है वृक्षों की जो कि पहाड़ों पे पाई जाती है। उठ रहा धुआँ और फिर उठ गया धुआँ मतलब और जल गया ताल। ताल का मतलब होता है तालाब, ठीक है? जलद यान। जलद यान है कि बादल रूपी यान या विमान, जहाज़, ठीक है? और था इंद्र खेलता इंद्रजाल। अब इंद्रजाल का अर्थ क्या है? जादूगी, जादूगरी भरे कारनामे करना। और इंद्र कौन है? वर्षा के देवता। तो ये तो अब हमने आपके साथ किया शब्दार्थ। अब हम करेंगे लाइन टू लाइन व्याख्या। बेटा, कवि जो है यहाँ पे वर्षा ऋतु का वर्णन करते हुए कहते हैं कि ऐसा लग रहा है जैसे अचानक एक पूरा का पूरा पर्वत जो है पारे के समान अत्यंत सफ़ेद और चमकीले पंखों को फड़फड़ाता हुआ ऊपर आकाश में उड़ रहा है। देखिए, यहाँ पे ऐसा क्यों कहा गया है? जब भी बारिश होने वाली होती है तो पूरा आकाश, पूरा जो बादल ही बादल पूरे आकाश में फैल जाते हैं सफ़ेद कलर के, वो चमकीले से दिखते हैं, है ना? तो इसीलिए यहाँ पे क्या कहा गया है कि जो पूरा का पूरा भूधर है, भूधर मतलब पहाड़ जो है, वो कोई चमकीले पर लगा के, कौन से अपार यानी ऐसे पर लगाए हैं जिसका कोई किनारा ही नहीं है, इतने असीमित अलग से पर लगाए हैं। और कैसे पर लगाए हैं? चमकीले पर, पारे के समान चमकीले पर, ठीक है? पर लगा के वे ऊपर उड़ गए। कौन उड़ गया है? पहाड़, ठीक है?
पहाड़ ने पंख लगा लिए हैं चमकीले से और वह ऊपर उड़ गया है। ऐसा क्यों कहा गया है? रीजन बीइंग देखिए बेटा, जब भी आकाश में बादल छाते हैं वाइट कलर के, है ना, पूरे आपने देखा होगा हमारे सामने जो बीबी कैंट हमारा एरिया है, जब हम अपनी क्लास ग्राउंड में खेल रहे होते हैं तो सामने वाले पहाड़ों को देखते हैं तो पहाड़ों पे जब भी बादल छाते हैं तो वो कैसे लगते हैं? पूरे वाइट वाइट पहाड़ तो दिखते ही नहीं है ना, केवल केवल जो पहाड़ है पूरे उन्हें कौन ढक लेता है? बादल, सफ़ेद रंग के बादल, है ना। आपने कई बार ऐसा जो है दृश्य देखा होगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। जब पहाड़ जो है ऊपर उड़ गया पंख लगा के तो क्या हुआ? कौन रह गया? रवशेष। रवशेष रह गए निर्झर और केवल और केवल नीचे धरती पे कौन रह गया? क्योंकि पहाड़ तो पर लगा के उड़ गया और धरती पे कौन रह गया? निर्झर। निर्झर मतलब झरने। ठीक है? है टूट पड़ा भू पर अंबर और ऐसा लग रहा है अब जब पूरा बादल छा गए, जब बादल छाएँगे तो उसके बाद क्या होगा? इमीडिएट वर्षा होती है, है ना? तो अब लग रहा है कि टूट पड़ा है भू पर अंबर, भू यानी धरती पे, अंबर यानी आकाश जो है टूट पड़ा है, ठीक है? यानी ऐसे टूट पड़ा है जैसे कोई आ, मतलब इस ऐसी वर्षा हो रही है जैसे आकाश पे पूरा का पूरा जो आकाश है वो धरती पर टूट पड़ा है। उसने वर्षा रूपी बाणों से धरती पर आक्रमण करना शुरू कर दिया। वर्षा रूपी बाणों से धरती पर क्या किया है? आक्रमण करना शुरू कर दिया है, ठीक है। <clears throat> धस गया धरा में सभ्यशाल। और क्या हुआ कि जैसे ही आ, ये जब इतनी बारिश पड़ रही है धरती पे तो ऐसा लग रहा है कि धरती के ऊपर आकाश जो है अटैक कर चुका है, ठीक है। इसको देख के, इतना भयानक दृश्य देख के धस गया धरा में सभ्यशाल, यानी इस चीज़ को, इतने भयानक भयावह दृश्य को देख के धरती के अंदर ही धस गए कौन? सभ्यशाल। सभय मतलब डर के साथ, शाल मतलब शाल वृक्ष जो मैं बता चुकी हूँ, एक प्रजाति होती है वृक्षों की, पहाड़ी इलाकों में पाई जाती है। तो सभ्य शाल, आपने देखा होगा जब वर्षा पड़ती है तो पेड़ों के जो पत्ते हैं वो बिल्कुल सिकुड़ जाते हैं, चिपक जाते हैं पेड़ के साथ, तो सेम ये वही सिचुएशन है। उसके बाद उठ रहा धुआँ जल गया ताल। <clears throat> और आपने देखा है तालाब के ऊपर वाइट वाइट सी <clears throat> लेयर हो जाती है। और बेटा आपने देखा होगा जब भी वर्षा होती है तो तालाब के ऊपर वाइट सा है ना, क्या छा जाता है, एकदम से कोहरा छा जाता है, धुंध धुंध सी छा जाती है ना तालाब के ऊपर, आपने देखा होगा। तो जब ये सब चीज़ें हुई तो क्या हुआ, धुआँ उठने लगा। अभी ऐसा लगा कि क्योंकि जब तालाब का दृश्य होता है तो उसके ऊपर ये धुआँ होता है, धुआँ इन द सेंस धुंध होती है ना, तो उस धुंध को देख के ऐसे लग, कवि कहते हैं कि मानो वहाँ पे जल गया तालाब, यानी धुआँ तो तभी उठता है ना जब आग जलती है, और ये आग तो नहीं जली यहाँ पे, पर यहाँ वर्षा के बाद जो है ना एक लेयर जो पानी के ऊपर छा जाती है, तो ऐसे कवि कहते हैं कि ऐसा लग रहा है कि तालाब में आग लग गई हो, क्योंकि वो धुआँ यानी धुंध जो पड़ गई है उसके ऊपर, ठीक है।
हाँ नेक्स्ट यूँ जलद यान में विचर विचर था इंद्र खेलता इंद्रजाल। आप कहते हैं कि इस प्रकार अब ऐसा लग रहा है कि जो वर्षा के देवता हैं इंद्र भगवान, वह बादल रूपी विमान में, बादल यानी <clears throat> जो क्लाउड्स हैं, वो उनके विमान है, यानी विमान क्या होता है? जहाज़ है ना? जहाज़ में घूम घूम कर अपनी जादूगरी, जादुई कर्तव्य दिखा रहे हैं। और जादुई कर्तव्य क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि जादू इसलिए कहा गया है, कभी वर्षा, कभी धुंध, कभी है ना धूप निकल रही है तो ये पहाड़ी इलाकों का वर्णन जैसे कि आपको बताया इस कविता में किया गया है। तो आप कहते हैं कि ऐसा लगता है कि जो इंद्रदेव हैं वो घूम घूम के अपनी जादुई कर्तव्य दिखा रहे हैं, जिसके कारण पर्वतों पे क्षण क्षण में, यानी हर एक क्षण में क्या हो रहा है, विचित्र और अद्भुत दृश्य जो है देखने को दिखाई मिल रहा है। आप काव्य सौंदर्य की बात करेंगे। <clears throat> चित्रात्मकता शैली का प्रयोग है। जीवंत चित्रण उभरते हैं हमारे सामने। भाषा सरल, सहज, संस्कृतनिष्ठ है। अपार पारद के पर में रूपक अलंकार तथा विचर विचर में पुनरुक्त प्रकाश अलंकार का सुंदर और सहज प्रयोग किया गया है। आशा करती हूँ बेटा आज ये जो हमने आपको कविता पढ़ाई, ये मेरी बहुत फेवरेट पोएम है ये। आ, <clears throat> पर्वत प्रदेश में पावस। आशा करती हूँ कि आज के बाद ये आपको भी अच्छी लगेगी, क्योंकि इसमें कवि के जो है ना अनुभूतियाँ हैं, कल्पना है, वो बड़ी आ, ऐसे लगता है कि सामने जो वो अनुभूति है, उनकी कल्पना है, वो हमारे आंखों के सामने विचरण करती है। बेटा ये तो हम ऑलरेडी ब्लेस्ड हैं कि हम इस वैली एरिया में रहते हैं <clears throat> तो हम लोग ये सब चीज़ों को जानते हैं। बट इमेजिन कीजिए जो मिडिल इंडिया में या साउथ में या फिर आ, कह लीजिए अपना ये जो <clears throat> राजस्थान एरिया में रहते हैं, उनके लिए ये सब चीज़ें वाकई में ही जादूगरी होंगी। वो अचानक से ऐसे एरिया में आएंगे और इस तरह की जादूगरी देखेंगे तो वह बिल्कुल कविता जो कवि ने महसूस किया है उनके लिए भी ये सेम वही महसूस करेंगे। चलिए बेटा, thank you, इसी होप के साथ कि आपको समझ आया होगा। अब हम व्हाट्सएप पे अपने डाउट्स क्लियर करेंगे, ठीक है? Thank you.